हेलो एवरीवन, हमारा आज का टॉपिक है mean. कुछ स्टूडेंट्स को mean में डाउट है तो उसको मुझे क्लियर करना है। सबसे पहली चीज़ आपको ये समझनी है कि ये जो सीरीज़ है, ये सीरीज़ जो है ये discrete series है। तो discrete series की आइडेंटिफिकेशन क्या होती है? Discrete series की आइडेंटिफिकेशन ये होती है कि यहाँ पर आपको x और f दोनों गिवन होते हैं। F मतलब फ्रीक्वेंसी, इसको आप discrete series भी बोल सकते हो और इसको फ्रीक्वेंसी एरे भी बोल सकते हो। दो से दो नाम है इस सीरीज के। तो मार्क्स जो है वो आपका x है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है ये आपका f है। That means कि इतने बच्चों के मार्क्स इतने आए थे। लाइक फाइव स्टूडेंट्स के मार्क्स आए फोर, सेवन स्टूडेंट्स के मार्क्स आए सिक्स, सिक्स स्टूडेंट्स के मार्क्स आए एट, एट स्टूडेंट्स के मार्क्स आए टेन। तो ये फ्रीक्वेंसी बताती है कि कितने बच्चों के मार्क्स सेम आए। तो ये जब जब बच्चों के मार्क्स सेम आते हैं तब हम ये वाली सीरीज को यूज करते हैं। अदरवाइज हमारे पास दो सीरीज और भी हैं जो मैं आपको बाद में बताऊंगी। तीन मेथड होते हैं इसमें सम को सॉल्व करने के। सबसे पहला मेथड है direct method. Direct method का फॉर्मूला क्या है वो ध्यान देंगे आप। तीनों मेथड के हम फॉर्मूलाज लिखेंगे। पहला डायरेक्ट, डायरेक्ट का फॉर्मूला है sigma F X upon sigma F. तो इसके लिए हमें सबसे पहले हम एफ और एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे। ये आपकी फ्रीक्वेंसी है, ये आपका एक्स है, आपने सामने सामने मल्टीप्लाई किया। Five into four twenty, seven into six forty two, eight into six forty eight, ten into eight eighty, twelve into six seventy two, fourteen into five seventy. Okay, अब हम इस पूरे एफ एक्स का टोटल करेंगे। टोटल करके देखेंगे कितना आएगा, three thirty two. Okay, F का टोटल करेंगे, फ्रीक्वेंसी का, फ्रीक्वेंसी हमारा टोटल नंबर्स होते हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपको मैंने बताया भी है। तो टोटल फ्रीक्वेंसी है हमारी थर्टी सेवन। तो जब भी आप ये सम सॉल्व करेंगे यहाँ साइड में ज़रूर लिखेंगे सिग्मा एफ, यहाँ पे लिखेंगे सिग्मा एफ एक्स नीचे, ठीक है। उसके बाद हम इसको फॉर्मूला में पुट करेंगे। फॉर्मूला में पुट करने के बाद एफ एक्स की जगह पे आपने रखा थ्री थर्टी टू, एफ की जगह पे आपने रखा थर्टी सेवन, इसको आपने इससे डिवाइड किया, आपका आंसर आ गया एट पॉइंट नाइन सेवन। तो ये आपका क्या आया है, mean. और mean को हम किससे डिनोट करते हैं, एक्स बार से, ठीक है। तो ये आपका direct method था, डायरेक्ट। अब सेकंड मेथड है हमारा short cut method. अब short cut method में आप क्या करेंगे, short cut method आपका फॉर्मूला होता है A plus sigma F D upon sigma F. A होता है आपका, ए हमारी होती है एज्यूम वैल्यू।
एज्यूम वैल्यू मतलब आपको कुछ भी ए में से एज्यूम करना है। तो मैंने टेन एज्यूम कर लिया। आप four six eight ten twelve fourteen कुछ भी एज्यूम कर सकते हो, आपके सारे करेक्ट होंगे। और ये मेरे सम करने के बाद आप इसी सम को कोई और नंबर को एज्यूम करके ट्राई करना, आपका आंसर सेम आएगा, डिफरेंट नहीं आएगा। तो मैंने टेन के आगे रख दिया है ए, ए हो गया मेरा एज्यूम। अब ये मेथड हमने यूज़ क्यों किया? क्योंकि मेथड चाहे डायरेक्ट हो या शॉर्टकट हो, आंसर तो सेम ही आना है। ये मेथड हम इसलिए यूज़ करते हैं कि अगर हम इस मेथड को यूज़ करेंगे तो ये थोड़ा सा डिजिट्स को छोटा कर देता है और सिंपल कर देता है सम को, इसलिए हम ये मेथड यूज़ करते हैं। अब एक्स में से हमने ए ले लिया। अब हमें इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या क्या चाहिए? इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग ए आपको मिल चुका है, तो ए की वैल्यू पहले ही रख दो आप टेन। उसके बाद आपको चाहिए एफ डी। एफ डी के अंदर एफ आपके पास पहले से, आपको चाहिए डी। डी का मतलब होता है डेरिवेटिव, डेरिवेशन। तो ये डी जो है आपका डी निकालने का फॉर्मूला होता है एक्स माइनस में ए, एक्स में से ए माइनस करते जाओ। एक्स आपका है फोर, फोर में से टेन माइनस किए माइनस सिक्स, सिक्स, सिक्स में से टेन माइनस किए माइनस फोर, उसके बाद एट में से टेन माइनस किए माइनस टू, टेन में से टेन किए जीरो, ट्वेल्व में से टेन किए प्लस का टू, फोर्टीन में से टेन किए तो प्लस का फोर। ये आपके पास आ गया। अब हमें फॉर्मूला के अकॉर्डिंग क्या चाहिए? F and D, F D चाहिए। एफ इंटू डी मल्टीप्लाई करते जाओ सामने सामने, minus thirty, minus twenty eight, minus twelve, zero, six to जा ट्वेल्व, फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो मैंने एफ और डी को मल्टीप्लाई कर दिया। अब लास्ट में लाकर जब हम इनका टोटल करेंगे तो टोटल इसका आएगा प्लस प्लस वाले, प्लस वाले अलग कर दो, माइनस वाले अलग कर दो, तो आया है minus thirty eight, minus thirty eight. मैंने कुछ नहीं करना, बस इस फॉर्मूला में इसको पुट करना है। माइनस थर्टी एट अपॉन में एफ आपका ऑलरेडी पहले भी आप निकाल चुके हो थर्टी सेवन, थर्टी सेवन को थर्टी एट से डिवाइड करो, डायरेक्ट आपने एलसीएम से नहीं करना इसको। टेन प्लस थर्टी एट को थर्टी सेवन से डिवाइड करेंगे तो आएगा minus one point zero three. तो टेन में से वन पॉइंट जीरो थ्री गए एट पॉइंट नाइन सेवन, ये आ गया हमारा आंसर। I hope so दो मेथड आपको क्लियर हो गए होंगे। अब हमें करना है method number three. Method number three कौन सा है हमारा? Step deviation method. ये है हमारा step deviation method. A, A आपको पहले से ही पता है क्या है, assume value. F D dash upon में एफ इंटू में सी। सी का फुल फॉर्म है कॉमन फैक्टर। ये कॉमन फैक्टर क्या है ये मैं अभी आपको करके बताती हूँ। डी डैश, अब ये डी डैश क्या है ये भी आप आगे सम में देखेंगे। डी डैश का फॉर्मूला है डी अपॉन में सी। सी मैंने आपको अभी बताया कि सी कॉमन फैक्टर है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला पहले आप नोट डाउन कर लो, फिर हम इसे सम में सॉल्व करेंगे। ए प्लस में एफ डी डैश अपॉन में एफ इंटू में सी कॉमन फैक्टर। अब सम में इसको ध्यान से देखेंगे कैसे करना है।
अब हम इसे सम में बताएँगे कि कैसे कैसे इसको सॉल्व करना है। सबसे पहले हमें चाहिए बच्चा C common factor. Common factor जो होता है वो डी में से निकाला जाता है। एक ऐसा डिजिट जिससे ये सारे डिवाइड हो सके, उसे कहते हैं हम कॉमन फैक्टर। अब यहाँ पे सिक्स फोर टू ज़ीरो को इग्नोर करेंगे, टू फोर, ये सारे के सारे वन और टू दो से डिवाइड हो सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कॉमन फैक्टर ले रही हूँ टू, ठीक है। तो सी हो गया मेरा टू। तो सबसे पहले मुझे निकालना है डी डैश। डी डैश निकालने का फॉर्मूला मैंने आपको बताया ही था कि डी सॉरी हाँ डी अपॉन में सी। तो इस पूरे डी को मैं सी से डिवाइड करूँगी। तो सी से मैंने डिवाइड किया, सी क्या है मेरा टू, तो माइनस सिक्स को मैंने टू से डिवाइड किया माइनस थ्री, माइनस फोर को टू से डिवाइड किया माइनस टू, माइनस टू को टू से डिवाइड किया वन, ज़ीरो का तो ज़ीरो रहेगा, फिर टू को टू से डिवाइड किया वन, टू को फोर से डिवाइड किया two. I hope so D dash कैसे निकाला आपको समझ में आ गया होगा। डी डैश के बाद मेरा फॉर्मूला नेक्स्ट क्या बनेगा, एफ डी डैश। फॉर्मूला के अकॉर्डिंग मुझे एफ डी डैश चाहिए। एफ ये रहा, डी डैश ये रहा, इनको मल्टीप्लाई करते जाओ। फाइव थ्री जा माइनस फिफ्टीन, सेवन टू जा माइनस फोर्टीन, सिक्स वन जा सिक्स, एट ज़ीरो जा ज़ीरो, सिक्स वन जा सिक्स, फाइव टू जा टेन। अब फिर दोबारा प्लस प्लस वाले अलग, माइनस वाले अलग। फिफ्टीन और फोर्टीन माइनस के twenty nine, six plus six plus ten, twenty two, ये जो है ये तो माइनस का होगा ना, हाँ माइनस का होगा ये तो। तो fifteen plus fourteen twenty nine, twenty nine plus में six thirty five, thirty five मेरे पास हो गए माइनस के, और प्लस के कितने हैं मेरे पास, प्लस के हैं मेरे पास ओनली सिक्सटीन। तो थर्टी फाइव में से मैं सिक्सटीन को माइनस कर दूँगी, तो ये हो गए मेरे पास माइनस के नाइनटीन। तो अब मैंने एफ डी डैश का टोटल किया, कितना आ गया माइनस का नाइनटीन। अब इसको फॉर्मूला में पुट करेंगे बस। ये रहा हमारा फॉर्मूला, इसमें पुट करना है। ए हमारा पहले से आपको पता है टेन है, एफ डी डैश अभी अभी आपने निकाला है माइनस नाइनटीन, एफ ऑलरेडी आपके पास था थर्टी सेवन, कॉमन फैक्टर आपका टू था, आपने खुद देखा है, तो माइनस नाइनटीन इंटू में टू कितना हो गया minus thirty eight, thirty seven नीचे एज it is, और टेन प्लस एलसीएम नहीं लेना, मैंने पहले भी बताया था। थर्टी सेवन को थर्टी एट से डिवाइड करोगे आएगा minus one point zero three, ten plus minus one point zero three आपका कितना आया एट पॉइंट नाइन सेवन। अब अगर आपने नोटिस किया हो तो तीनों ही मेथड से आंसर हमारा सेम आया है, ठीक है, तीनों मेथड से आंसर हमारा सेम आया है, आपने देख भी लिया। फिर भी अगर किसी को कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। I hope so आपको एक क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। ये हमारी discrete series थी और तीनों मेथड्स थे।